हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे life cycle of yeast. Yeast की मॉर्फोलॉजी, उसकी स्ट्रक्चर और उसके अंदर होने वाले रिप्रोडक्शन के बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, यीस्ट एक यूनिसेलुलर और बहुत ही कॉमन फंजाई है जो बहुत ही ज़्यादा कॉमर्शियली यूज़ किया जाता है। बेकिंग इंडस्ट्री हो, चाहे अल्कोहल इंडस्ट्री हो, ब्रेड्स बनाने में, सब में यीस्ट को बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। तो हम देखते हैं इसकी क्या-क्या स्ट्रक्चर्स हैं। आप <clears throat> देखें, अगर मैं बात करूं तो ये फंगस का एक मेंबर है और ये सारे कैसे होंगे फिर यूकैरियोटिक है, यूनिसेलुलर है। Some may seen multicellular due to formation. अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये बडिंग करके सूडोमाइसीलियम बना लेगा और हम इसको फिर मल्टीसेलुलर जैसा ये दिखाई देगा, जबकि ये यूनिसेलुलर ही होता है। Three to four micrometer diameter में होता है, ये लेंथ है five to thirty metre. Then chemo organotrophs, ये एक इम्पॉर्टेंट टर्म है, कीमो ऑर्गेनोट्रॉफ्स। ये क्या करते हैं कि आपको मालूम होना चाहिए हेट्रोट्रॉफ है सारे फंजाई, इसमें यीस्ट भी क्या करता है कि बाहर से ही, यानी कि जो भी डेड एंड डिकेइंग मैटर होते हैं उस पर एंजाइम्स रिलीज करके उसको डिकम्पोज करके फिर उसे एब्जॉर्ब करते हैं, यानी केमी कीमो ऑर्गेनोट्रॉफ्स हैं ये। और एरोबिक है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है रेस्पिरेशन के लिए। Grow mainly in natural and slightly acidic condition, और इनकी ग्रोथ जहाँ फास्ट होती है जहाँ पर स्लाइटली एसिडिक कंडीशंस होती है। ओवल और राउंड शेप के होते हैं। Yeast grow typically in moist environment, जहाँ मॉइस्चर होती है वहाँ जनरली ये ग्रो करते हैं, क्योंकि मॉइस्चर में ही ये केमिकल्स रिलीज करके, एंजाइम्स रिलीज करके जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको डाइजेस्ट करते हैं और फिर उसको एब्जॉर्ब करते हैं। Where there is the plentiful supply of simple soluble nutrients such as sugar और अमीनो एसिड्स। शुगर और अमीनो एसिड्स जहाँ पर ज़्यादा होते हैं वहाँ पर इनकी ग्रोथ बहुत अधिक होती है। तो मैं एक बार आपकी स्ट्रक्चर इसको पहले दिखा देता हूँ, फिर हम इसके रिप्रोडक्शन की बात करेंगे। देखिए, एक यीस्ट का स्ट्रक्चर अगर हम बात करें तो इस तरह से आपको ये सेल दिखाई देती है। यीस्ट जो ओवल राउंड शेप में आपको दिखाई दे रही हैं, और अभी रिप्रोडक्शन में इसमें बडिंग एक बहुत कॉमन है, ये एक बड दिखाई दे रही है। तो पहले आप इसकी स्ट्रक्चर को देखें। यीस्ट के अंदर एक सेंटर में बहुत बड़ी वैक्यूल होती है, वैक्यूलर ग्रेन्यूल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, इस यानी कि वैक्यूल में वैक्यूलर ग्रेन्यूल्स हैं और ये एक पूरी वैक्यूल आपको दिखाई दे रही है। उसके साथ ही ये साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे स्टोरेज ग्रेन्यूल्स आप देख रहे हैं।
फिर सेल वॉल देखिए, टिपिकल काइटिन की बनी हुई सेल वॉल आपको दिखाई दे रही है। बड यहाँ से बनना स्टार्ट हो रहा है तो बड स्कार आपको दिखाई दे रहा है। ये तो बड बनी हुई है, फुल्ली बड दिख रही है आपको, ये बड स्कार है। Is it clear? Cell membrane आप देख रहे हैं, वैक्यूलर मेम्ब्रेन मैंने बता ही दिया है, वैक्यूल आपको बता दी है। पोर इन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये है न्यूक्लियस आपको दिख रहा है और इसके अंदर ये साइटोप्लाज्म से कनेक्शन के लिए ये न्यूक्लियर पोर्स हैं। ठीक है, ये बड बन रही हैं और ये बड बाद में यहाँ से अलग हो जाएंगी और इसमें बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रियाज आप देख रहे हैं। ये देखिए माइटोकॉन्ड्रिया, ये है माइटोकॉन्ड्रिया। तो सारे सेल ऑर्गेनल है क्योंकि ये यूकैरियोटिक है। ठीक है, तो मैंने आपको अभी बताया था यीस्ट में कोई भी मोटाइल सेल्स नहीं होती है, यानी कि फ्लैजिला लाइक कोई स्ट्रक्चर इनके अंदर नहीं है। तो ये था यीस्ट का स्ट्रक्चर। अब हम बात करते हैं यीस्ट में किस तरह से रिप्रोडक्शन होगा। यीस्ट में दो तरह से रिप्रोडक्शन होगा, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। एसेक्सुअल फिर दो टाइप नहीं, तीन टाइप से होगा, बडिंग, फिशन और एंडोस्पर्म फॉर्मेशन। और सेक्सुअल में कॉमन है केवल एक ही कॉन्जुगेशन, जिसके बारे में हम बात करेंगे एक एक करके। सबसे पहले आप देखें बडिंग। बडिंग तो बहुत ही कॉमन यीस्ट में रिप्रोडक्शन करने का मेथड है, बहुत कॉमन ये रिप्रोडक्शन यीस्ट के अंदर होता है। आप देख रहे हैं कि जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है, और मैं आपको बार-बार बताता आ रहा हूँ कि फेवरेबल कंडीशन का मतलब क्या है। फेवरेबल कंडीशन का मतलब होता है जब खूब अधिक मात्रा में न्यूट्रिएंट्स हैं, मॉइस्चर है और ऑप्टिमम टेम्परेचर है, उस कंडीशन में जो फंगस में रिप्रोडक्शन होता है वो केवल किससे होता है, by budding. Under favourable condition yeast cell give rise to the tiny outgrowth. ये आप देख रहे हैं, ये टाइनी आउटग्रोथ्स निकल रही है, बड निकल रही है, लेकिन कोई भी बड एक नया यीस्ट तब तक नहीं बना सकती जब तक कि ये न्यूक्लियस डिवाइड करके उसमें ना चला जाए। यानी कि जब तक न्यूक्लियस नहीं जाएगा वो नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनेगा। तो पहले क्या होगा, एक टाइनी बड बनेगी, फिर न्यूक्लियस में डिवीजन होगा और न्यूक्लियस एक पार्ट उसमें चला जाएगा, तो फिर ये पूरा एक ऑर्गेनिज्म बनेगा। Give rise to tiny outgrowth of the gradually increase in size, the nucleus divide amitotically. हाँ, ये एक खास बात है कि जो ये न्यूक्लियस का डिवीजन हो रहा है वो एमाइटोटिकली हो रहा है, यानी कि ऐसा नहीं है कि फिक्स क्रोमोसोम का डिवीजन हो रहा है, हाफ हाफ हो रहा है, यानी तो ये छोटा बड़ा पार्ट भी हो सकता है और कुछ पार्ट इस बड में जाना ज़रूरी हो जाता है।
One of which migrate into the newly formed outgrowth and form a bud. The bud separate हो जाती है यहाँ से और एक नया यीस्ट बना देती है। आप देख सकते हैं यहाँ देखिए आप, ये एक टिपिकल यीस्ट है, ये इसका न्यूक्लियस है, इसमें साइटोप्लाज्म से एक आउटग्रोथ निकली है, ये बड बना है और ये न्यूक्लियस में डिवीजन होकर के डॉटर न्यूक्लियाई बन गया है और एक न्यूक्लियस इसके अंदर एंट्री कर गया है, तो ये फंक्शनल बड हो जाएगी और बाद में यहाँ से ये कट जाएगी और दो डॉटर यीस्ट बन जाएगी। यानी कि एक डॉटर यीस्ट मान रहे हैं हम इसको और ये parent yeast as it is आपको दिखाई दे रही है, जो थोड़ी छोटी हो गई है देखिएगा पेरेंट से, क्योंकि डॉटर बड यहाँ से रिलीज हो गई है। The bud separate from parent and become a independent. Is it clear? <clears throat> Then आइए, मैं आपको बता रहा था सुडोमाइसीलियम, ये खास चीज़ है जो यीस्ट में आप देख, देखते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि ड्यू टू रिपीटेड बडिंग, ये देखिएगा एक बड बन रही है, अब ये बड डिटैच नहीं हुई और इस पर ही एक और बड बन गई। ये तो यहाँ आपको डिटैच करके दिखाया है, लेकिन यहाँ देखिए बड के ऊपर बड बनती जा रही है और एक चेन बन जाती है, ये देखिएगा, और एक पूरा सूडोमाइसीलियम बन जाता है प्रोड्यूस बाय रैपिड बडिंग, यानी तेज़ी से बडिंग होने से सूडोमाइसीलियम बन जाता है। यहाँ भी आप देख सकते हैं, ये देखिएगा तेज़ी से बड बनी है, बड ये अलग हो गई यहाँ तो, लेकिन यहाँ ये बड अलग नहीं हो रही है और एक पूरा चेन लाइक स्ट्रक्चर बन गई है। लगातार बडिंग होने से एक फॉल्स माइसीलियम बन जाता है, जबकि ये इंडिविजुअल एक ऑर्गेनिज्म है एक एक, लेकिन ये सात चेन में रहते हैं तो मल्टी सेलुलर दिखाई देते हैं। Is it clear? और इसको हम बोल देते हैं फिर pseudomycelium. Appear in one of more chain and called pseudomycelium. तो ये था बडिंग, कि बडिंग किस तरह से फेवरेबल कंडीशन में होता है। नॉर्मली ये रिप्रोड्यूस करता रहता है इस तरह से बडिंग से, और कभी-कभी क्या होता है कि बड्स अलग नहीं हो पाती और चेन में रहती है और सूडोमाइसीलियम बनाती है। अब फिशन, फिशन में क्या होता है? फिशन में भी सेम है, आप जानते ही हैं कि ये देखिएगा ये एक यीस्ट है, तेज़ी से इस, या ये एक न्यूली फॉर्म्ड यीस्ट है, तेज़ी से इसने न्यूक्लियस यानी कि अपनी साइज़ को बढ़ाया और न्यूक्लियस ने डिवीजन करके दो न्यूक्लियस बनाया और बीच में से इन्वेजिनेट करके ये डिवाइड होकर के फिर दो बना दिया। Occurs only in some yeast, ऐसा नहीं है सभी यीस्ट में होता है, कुछ यीस्ट के अंदर ऐसा होता है। इसमें क्या होता है कि यीस्ट सेल पहले एलोंगेट हो जाएगी, जैसे अमीबा करता है, बैक्टीरिया करता है। पहले सेल के साइज़ बड़ा हो जाएगा, फिर न्यूक्लियस दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा और दो पार्ट में डिवाइड होने के बाद जो सेल है वो बीच में से इन्वेजिनेट करने लग जाती है, सेपरेटेड बाय ये ट्रांसफर वॉल। हाँ, इन्वेजिनेशन नहीं होता है क्योंकि इनमें तो सेल वॉल होती है, तो बीच में से क्या होता है कि cell wall formation transfer wall बन जाती है और दो यीस्ट सेल बन जाती है। और बाद में ये दोनों अलग हो जाती है। Middle cell wall is formed in the middle and the yeast cell divide into two cell, each having nucleus, और दोनों में ही न्यूक्लियस होता है। तो कुछ यीस्ट की जो स्पीसीज़ हैं या वैरायटी हैं उनके अंदर है जो ये फिशन होता है। अब एंडोस्पर्म फॉर्मेशन, हमेशा आप याद रखिएगा एंडोस्पर्म फॉर्मेशन एडवर्स कंडीशन में ही होता है, यानी कि अनफेवरेबल कंडीशन, यानी जब मॉइस्चर नहीं है, ड्राइनेस आ गया है, न्यूट्रिएंट नहीं है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है बहुत कम है, उस कंडीशन में क्या होता है कि यीस्ट के जितना भी साइटोप्लाज्म है वो पूरा का पूरा सेंटर में कलेक्ट हो जाता है और एक थिक वॉल उसके ऊपर बन जाती है। पूरे yeast thick wall can withstand adverse condition. The protoplast divide into four part, each become surrounded by thick wall. इसने मैंने तो आपको बताया कि सारा का सारा कंडेंस हो जाता है सेंटर में। ये जनरली बैक्टीरिया में होता है, लेकिन यीस्ट में पूरा का पूरा जो प्रोटोप्लाज्म है वो चार पार्ट में डिवाइड हो जाता है और उस हर पार्ट के ऊपर एक थिक वॉल बन जाती है एडवर्स कंडीशन से उसको बचाने के लिए। अब क्या होता है कि इसकी मेन वॉल है वो डिज़ोल्व भी हो जाए तो जो चार स्पोर लाइक स्ट्रक्चर बनी है उन चारों पर एडवर्स इफेक्ट नहीं पड़ता है क्योंकि उसके ऊपर थिक वॉल होती है। और जैसे ही फिर फेवरेबल कंडीशन आती है तो वो जर्मिनेट हो जाते हैं और जर्मिनेट होकर के क्या करते हैं, नया यीस्ट बना देते हैं। तो एंडोस्पर्म फॉर्मेशन कब होगा? जब एडवर्स कंडीशन आएगी। अब ये तो थे हमारे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, थ्री टाइप्स मैंने आपको बताए, बाय बडिंग, बाय फिशन और बाय एंडोस्पर्म फॉर्मेशन, जिसमें बडिंग मोस्ट कॉमन था। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है इसमें? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय कॉन्जुगेशन। अब पहले तो आपको पता होना चाहिए कॉन्जुगेशन का मतलब क्या होता है। कॉन्जुगेशन का मतलब होता है कि जब दो यीस्ट एक दूसरे के पास आ जाते हैं तो उनकी जो वॉल है वो डिसॉल्व हो जाती है, दोनों का प्रोटोप्लाज्म मिक्स हो जाता है, यानी प्लाज्मोगेमी हो जाती है, और दो न्यूक्लियस पास आने से डाइकैरियन बन जाता है और वो फिर दोनों न्यूक्लियस भी फ्यूज हो जाते हैं और फिर उससे जाइगॉट बन जाता है और फिर उसमें मियोसिस हो जाता है और चार स्पोर बन जाते हैं। देखिए एक एक करके हम बात कर रहे हैं। Occurs at the end of growing season, जैसे ही ग्रोइंग सीजन ख़त्म होता है, एडवर्स कंडीशन आने लगती है अनफेवरेबल कंडीशन में, तो यीस्ट किस में चला जाता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मोड में।
तो टू हैप्लॉइड सोमेटिक सेल, यानी कि दो सेल, दो यंग यीस्ट एक दूसरे से फ्यूज हो जाते हैं और जाइगोट बना देते हैं। और जाइगोट का प्रोसेस बनने का सेम वही है, पहले उनकी वॉल डिसॉल्व होंगी, प्लाज्मोगैमी होगी, फिर दोनों न्यूक्लियस एक दूसरे के पास आएंगे, फिर कैरियोगैमी हो जाएगी और फिर हो जाएगी उनमें मियोसिस। Is it clear? फिर मियोसिस हो जाएगी और मियोसिस होने से चार स्पोर बन जाएंगे। अब इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगा उसके बेसिस पे तीन टाइप की लाइफ साइकिल यीस्ट में देखने को मिलती है। थ्री टाइप्स की लाइफ साइकिल्स हैं। अब इन तीनों टाइप की लाइफ साइकिल्स को हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you.